साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों आज की video REET level second English के कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है। साथियों रीट लेवल सेकंड इंग्लिश का एग्ज़ाम 27 फरवरी 2023 को हो चुका है और जब से ये एग्ज़ाम पूरा हुआ है तब से हर कोई यूट्यूबर्स के द्वारा और कोचिंग वालों के द्वारा कट ऑफ बताए जाने का सिलसिला है वो जारी है। साथियों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा विश्लेषण करने के बाद आपके सामने पेश कर रहा हूँ। अगर आप रीट लेवल सेकंड इंग्लिश के कैंडिडेट्स हो तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर पहुँचाइए, ज़रूर देखिएगा और अपने साथियों तक भी पहुँचाइएगा। साथियों आज की वीडियो में अपन चर्चा करने वाले हैं कि रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की कट ऑफ कितनी जाने वाली है और इतनी क्यों जाने वाली है, उसके पीछे का रीज़न भी अपन जानने वाले हैं। पर साथियों एक ये मान के चलिए, रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की जो कट ऑफ है वो कम रहने वाली है। उस कम रहने का क्या कारण है, कौन-कौन से फैक्टर है जिसके कारण रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की कट ऑफ कम रहेगी, वो इस वीडियो में अपन जानेंगे। तो अपन स्टेप वाइज स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। तो साथियों सबसे पहले अपन बात करते हैं रीट लेवल सेकंड इंग्लिश की कट ऑफ जो कि 2018 के अंदर रही थी। तो उसमें बात करें साथियों, टोटल जो पोस्ट थी 2018 के अंदर जो पोस्ट थी वो 9278 पोस्ट थी। 9278 पोस्ट थी और उस बार भी पाँच कैंडिडेट्स पे एक यानी कि सीट थी। कहने का मतलब क्या है, प्रत्येक यानी कि एक सीट के ऊपर यानी कि पाँच कैंडिडेट्स थे। अब की बार फिलहाल छः कैंडिडेट्स है एक सीट पर और उस टाइम कितने थे, पाँच। तो अब की बार जो सीट है और उस बार जो सीट थी लगभग बराबर है, थोड़ी बहुत यानी कि पहले 2018 में ज़्यादा थी। अब बात करते हैं 2018 में क्या कट ऑफ रही थी। 2018 के अंदर जो कट ऑफ रही थी साथियों, आपको ये समझना है उस टाइम नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और अब की बार नेगेटिव मार्किंग है। जब नेगेटिव मार्किंग नहीं थी उस समय कट ऑफ रही थी जनरल की सड़सठ पॉइंट नाइन थ्री परसेंट। सड़सठ पॉइंट नाइन थ्री परसेंट का मतलब साथियों ये है कि जिस स्टूडेंट के एक सौ दो नम-, एक सौ दो परसेंट सही हुए थे उनका क्या हुआ था, 102% जिनके सही हुए थे वो उनका सिलेक्शन हो गया था। इसी तरह से एससी की 62 पॉइंट कुछ है, एसटी की 58 पॉइंट, ओबीसी की 66 पॉइंट और एमबीसी की 65.22 थी। तो ये तो थी 2018 की। अब आगे अपन थोड़ा और बढ़ते हैं इन्हीं कट ऑफ के ध्यान में रखते हुए और फिलहाल जो यानी आंकड़ा है उनको ध्यान में रखते हुए अपन आगे बढ़ेंगे। तो अब देखिए साथ में बात करते हैं, अब की बार जो पेपर हुआ था 27 तारीख को, उसका पेपर का जो लेवल था, जीके था वो क्या था, मॉडरेट था, इंग्लिश भी क्या था, मॉडरेट था। तो अब बात करें आगे थोड़ा अपन और बढ़ते हैं कि टोटल जो सीट्स थी ग्रेड यानी कि थर्ड इंग्लिश की आठ हज़ार सात सौ बयासी थी, जिसमें टीएसपी के बारह सौ छियानवे और नॉन टीएसपी के कितने थे, सात हज़ार चार सौ छियासी। तो अब इसमें से बात करें आठ हज़ार सात सौ बयासी यानी कि इंग्लिश की यानी टोटल सीट है। टोटल अटेंडेंस की अगर बात करें कि परीक्षा जिन्होंने दी है, जितने कैंडिडेट्स ने दी है, वो ये मान के चलिए टोटल जो सीट है वो कितनी हो गई, यानी कि टोटल जो फॉर्म भरे गए थे वो थे चौवन हज़ार नौ सौ साठ। चौवन हज़ार नौ सौ साठ में से इक्कीस सौ अट्ठानवे कैंडिडेट्स एब्सेंट रहे थे और कुल जो लास्ट में बचे हैं जिन्होंने पेपर दिया है वो बावन हज़ार सात सौ बासठ। मतलब अब जो यानी कि रिजल्ट जो आने वाला है वो बावन हज़ार सात सौ बासठ कैंडिडेट्स का रिजल्ट आने वाला है। अपन मोटे तौर पे कह सकते हैं कि जो अटेंडेंस रही थी पेपर की वो 96% यानी कि रही थी, 96% अटेंडेंस रही और लगभग यह मान के चलिए बावन हज़ार सात सौ बासठ ने एग्ज़ाम दिया। अब देखिए साथियों, मेरिट कम रहने का क्या कारण है। अब देखिए लगभग ये मान के चलिए साढ़े बावन हज़ार कैंडिडेट्स ने पेपर दिया है, उसमें मेरिट कम इन साढ़े बावन हज़ार में से यानी कि अब देखिए एक मेरिट कम रहने का एक रीज़न ये है कि बीएड फैक्टर। बीएड फैक्टर का मतलब अपन ये समझेंगे साथियों कि जो बीएड फाइनल के जो स्टूडेंट्स हैं जिनका अभी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, उन स्टूडेंट्स ने भी रीट लेवल सेकंड इंग्लिश का एग्ज़ाम दिया है। और ये आप मान के चलिए कि अप्रैल के लास्ट में या मई के पहले में रीट का क्या हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा। जब रीट का रिजल्ट आएगा और अब तक बीएड का एग्ज़ाम ही नहीं हुआ है तो ये मान के चलिए कि बीएड के इंग्लिश के आप ये मान के चलिए कम से कम छः से सात हज़ार यानी कि कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कि आउट होने वाले हैं, कम से कम बता रहा हूँ मैं, बीएड जो फैक्टर है। तो ये अब मान के चलिए बावन हज़ार में से छः से सात हज़ार तो यही गए। अब दूसरा यानी कि फैक्टर यानी कि बात करें साथियों, एडिशनल फैक्टर। एडिशनल फैक्टर हालांकि एडिशनल वालों ने रीट लेवल एग्जाम ये जो इंग्लिश का था इसमें एग्ज़ाम दिया है और एडिशनल फैक्टर है, इसकी भी यह सुनने में आई है कि इसका मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है तो एडिशनल फैक्टर है वो भी काम करेगा, एडिशनल वाले भी यानी कि आउट हो सकते हैं। हालांकि अभी तक यानी इनका कोई नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में मामला है तो एडिशनल वालों के लिए भी क्या हो सकता है, खतरा हो सकता है। और एडिशनल वाले जब आउट होंगे तो ये मान के चलिए ये जो तीन साल में जिन्होंने इंग्लिश पूरी की है, इंग्लिश ग्रेजुएशन पूरी की है, उनको यानी कि फ़ायदा मिलेगा। उसके बाद देखिए साथियों, अपन एक इससे पहले बयासी अंक फैक्टर है, इससे पहले मैं एक फैक्टर और बता देता हूँ कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने एसएसटी से भी दिया है एग्ज़ाम और साथ में किससे दिया है, एसएसटी के अलावा इंग्लिश से भी दिया है। लेकिन कई ऐसे हैं जो इंग्लिश को कई वर्षों पहले ही छोड़ दिया है, लेकिन वो तैयारी किससे कर रहे थे, एसएसटी से कर रहे थे, लेकिन एसएसटी से भी दिया और इंग्लिश से भी दिया है। ऐसे कैंडिडेट्स कम से कम आपको पाँच हज़ार मिल जाएंगे जो मेन तैयारी किसकी है, एसएसटी की, और इंग्लिश की कम है। हो सकता है कि उनमें से कुछ एक इंग्लिश का पेपर जिनका ठीक बैठ गया उनका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन ये मान के चलिए पाँच से छः हज़ार स्टूडेंट्स हैं वो एसएसटी के हैं, जो वो इंग्लिश का भी दिया था वो भी क्या हो सकते हैं, आउट हो सकते हैं। तो कहने का मतलब बीएड फैक्टर काम करेगा, मेरिट कम रहने का जो कारण बनेगा उनमें से। दूसरी बात करें एडिशनल फैक्टर काम करेगा। नंबर तीन, दो जो पेपर दिया है उनमें से एसएसटी यानी कि समझ सकते हैं, तो बहुत सारे यानी कि ज़्यादा स्टूडेंट्स तो नहीं है, लेकिन ये मान के चलिए कि इनमें से पाँच हज़ार स्टूडेंट ऐसे हैं वो एसएसटी के हैं, जो एसएसटी से तैयारी की थी वो आउट हो जाएंगे। अब देखिए एक बयासी अंक का फैक्टर है, बयासी अंक का फैक्टर क्या है इसको अपन अच्छे से समझते हैं कि बयासी लास्ट में अपन देखिए कि जिनके रीट जो रीट जो परी का पेपर हुआ था उनमें जो बयासी अंक जिनके यानी कि बने थे उसको पहले आउट कर दिया था, उसको एलिजिबल नहीं माना था। लेकिन एन वक्त पर एग्जाम से एक महीने पहले बयासी अंक वालों को भी फॉर्म भरने के लिए यानी छूट दे दी गई। तो अब आप ये मान सकते हो कि जिनके बयासी अंक नहीं बन रहे थे, मतलब जो पास नहीं कर रहा था वो रीट की तैयारी नहीं कर रहा था। लास्ट एक महीने में आप समझ सकते हो कि रीट का इतना बड़ा यानी कि सिलेबस था, तो एक महीने में तो यानी कि उनसे यानी कि रीडिंग भी नहीं लगेगी। तो मतलब यह है कि जिनके बयासी अंक जिनके थे, लगभग मान के चलिए पाँच से छः हज़ार यानी कि कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनके यानी कि बयासी यानी कि अंक यानी कि थे, तो वो बयासी अंक वाले यानी कि जो पेपर दे के आए हैं लेकिन उनका सिलेबस भी यानी कि कवर नहीं हुआ, तो ये मान के चलिए कोई एक दो यानी कि परसेंट को छोड़ करके लगभग बयासी अंक वाले भी क्या हो जाएंगे, आउट हो जाएंगे। तो ये एक बड़ा यानी कि फैक्टर है। तो लास्ट के अंदर यानी कि साथियों अपन बात करें, कट बढ़ करके ये सारी कम हो करके सीट बचती है, ये मान के चलिए जो टोटल कैंडिडेट्स है उस टोटल कैंडिडेट्स ये मान के चलिए तीस हज़ार जो होगी, तीस हज़ार जो कैंडिडेट्स होंगे वो यानी कि बचते हैं। तीस हज़ार ये सारे यानी कि बीएड वालों को इन सबको। अब तीस हज़ार यानी कि जो बचते हैं उन तीस हज़ार के अंदर से आप समझ सकते हो कि सारे तैयारी करने वाले भी नहीं होते हैं। तीस हज़ार में से ये मान के चलिए कि सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो तैयारी कर रहे हैं, बाकी यानी कि तैयारी नहीं कर रहे हैं। इसीलिए रीट की जो कट ऑफ है वो एकदम कम रहने वाली है। आपको यानी कि यकीन नहीं होता है, यानी कि जो जीत सर ने जो बताया, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कि यकीन नहीं करें कि इतनी भी हो सकती है क्या, लेकिन हकीकत मानिए इतनी ही रहने वाली है। अब देखिए आपकी जो कट ऑफ है जनरल के स्टूडेंट्स में, मेल जो स्टूडेंट्स हैं जिनके एक सौ इक्यासी नंबर बन रहे हैं और फीमेल जिनके एक सौ इक्यासी पॉइंट वन एट यानी लगभग सेम रहने वाली है, उनका क्या है, श्योर सिलेक्शन है। एक सौ इक्यासी नंबर बता रहा हूँ मैं। उसके बाद यानी कि देखिए जनरल के बाद ओबीसी जिनके एक सौ छियासठ नंबर बन रहे हैं, दो मेल और फीमेल लगभग दोनों की सेम रहती है, उनका भी सिलेक्शन रह होने वाला है। उसके बाद यानी कि बात करते हैं ई डब्ल्यू एस जिनके एक सौ चौंसठ पॉइंट कुछ बन रहे हैं, तो ये मान के चलिए उनका भी सिलेक्शन है। उसके बाद जो बात करें एससी और एसटी की, ये मान के चलिए जिनके एससी के 80 क्वेश्चन सही हो रहे हैं और एसटी के यानी कि 78% सही हो रहे हैं, वो भी सिलेक्शन की दौड़ में है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर इसी तरह की वीडियो आपको और चाहिए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी यानी कि दबा दीजिएगा। Thank you for watching.